नाज़रीन, Pakistan cricket टीम जो इस वक्त न्यूजीलैंड में मौजूद है, खुशखबरी की बात यह है कि इसकी कोरोना टेस्टिंग मुकम्मल हो गई है और 12 दिन का क्वारंटाइन पीरियड जो था वो भी पूरा हो गया है। चार टेस्ट मुकम्मल हो गए हैं Pakistan cricket टीम के और अल्हम्दुलिल्लाह उन सब के रिज़ल्ट जो हैं वो नेगेटिव आए हैं। तो इसके बाद Pakistan cricket टीम को ट्रेनिंग की इजाज़त भी मिल गई है और यही नहीं बल्कि पाकिस्तान ने अपनी टीम भी अनाउंस कर दी है। पाकिस्तान की टी तीन ट्वेंटी ट्वेंटी मैचेस के लिए नेशनल टीम भी अनाउंस कर दी गई है और पाकिस्तान शाहीन्स की जो टीम है वो भी अलग से अनाउंस कर दी गई है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसकी मुकम्मल डिटेल्स बताने वाले हैं कि क्या हुआ, कैसे हुआ और किन किन खिलाड़ियों का टेस्ट पॉजिटिव आया। और अगर ये वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। क्राइस्ट चर्च में पाकिस्तानी टीम के स्क्वाड के तैंतालीस अफराद की बारह रोज़ की टेस्टिंग हुई, जिसमें स्क्वाड के एक रुकन जो पाकिस्तान टीम के असिस्टेंट कोच हैं शाहिद असलम, उनकी टेस्टिंग जो है वो Auckland में हुई और बाकी सारे स्क्वाड की क्राइस्ट चर्च में हुई। तो पांचवा टेस्ट जो हुआ कोविड नाइन्टीन का, उसके रिज़ल्ट कल तक मिल जाएंगे पाकिस्तानी टीम के और उसके बाद होपफुली इनको ट्रेनिंग की इजाज़त भी दे दी जाएगी। पाकिस्तानी टीम के जिन मेम्बरान का टेस्ट हुआ उनमें से दस का टेस्ट जो है वो पहले आ गया था पॉजिटिव और उनमें से चार को हिस्टोरिक केसेस करार दिया गया था, लेकिन वो फिर अब उन्हें दोबारा स्क्वाड ज्वाइन करने की इजाज़त दे दी गई है। और ये बात अब मुकम्मल तौर पर तस्दीक की जा सकती है इस बात की कि इस वक्त पाकिस्तानी टीम में कोई भी जो है वो कोविड नाइन्टीन से मुतासर नहीं है। और न्यूजीलैंड हुकूमत के जो कवानीन हैं उनके मुताबिक मुस्बत आने वालों को चौदह रोज़ करंटीना मुकम्मल करने के बाद क्लियर करार दिया जाता है, लेकिन क्योंकि ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है इसलिए अब पाकिस्तानी स्क्वाड जो है वो आठ दिसंबर को क्वींसटाउन रवाना होगा और जिन अरकान के पॉजिटिव आए थे टेस्ट उनके जो है वो अपना करंटीना पीरियड मुकम्मल करने के बाद कुछ ताख़ीर से वो स्क्वाड को क्वींसटाउन में ज्वाइन कर लेंगे। पाकिस्तान ने जो अपनी नेशनल क्रिकेट टीम अनाउंस की है तीन टी ट्वेंटी मैचेस के लिए न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, उसके नाम मैं आपको बता देता हूँ। उसमें Babar azam है कप्तान और Shadab Khan वाइस कैप्टन है। उनके अलावा Abdullah Shafique हैं, Faheem Ashraf, Haider Ali, Haris Rauf, Hussain Talat, Iftikhar Ahmed, Imad Wasim, Khushdil Shah, Mohammad Hafeez, Mohammad Hasnain, Mohammad Musa Khan, Mohammad Rizwan, Sarfaraz Ahmed, Shaheen Shah Afridi, Usman Qadir और वहाब रियाज शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान शाहीन्स की जो टीम अनाउंस की गई है जिसने वहाँ न्यूजीलैंड के साथ एक चार रोज़ा टेस्ट मैच खेलना है जो कि गैर सरकारी मैच होगा, फोर डे मैच पाकिस्तान शाहीन्स ने खेलना है, वो भी टीम अनाउंस कर दी गई है। उसमें Rohail Nazir जो हैं वो पाकिस्तान के कप्तान हैं। उनके अलावा टीम में Abid Ali हैं, Amad Butt हैं, Azhar Ali, Danish Aziz, Fawad Alam, Haris Sohail, Imam-ul-Haq, Imran Butt, Mohammad Abbas, Naseem Shah, Shan Masood, Sohail Khan, Yasir Shah, Zafar Gohar और ज़ीशान मलिक शामिल हैं इस टीम के अंदर।